अगर आप चंडिगड के नद्दी कोई बड़िया प्रापर्टी डून रहे हैं तो आज प्रापर्टी हंटर्स आपके लिए लेकर हैं रिवर डेल एरो वीस्टा का विला तो आईए चलिए देखते हैं विला अंदर से कैसा बना है तो सामने आजाता है आपका ड्राइंग कम डाइनिंग रूम तो ड्राइंग रूम में आपको प्रापर सनलाइट के लिए फुल लैंथ विंडो मिलेगा और विंडो से आपका व्यू कुछ इस तरह का रहेगा काफी खुला डूला और लग्जीरियस ट्राइंग रूम आपको मिलेगा कुछ इसी तरह का इंटीरियर आप अपने ट्राइंग रूम में भी करवा सकते हैं और इस विला की खास बात यह है कि इसमें हर जगा आपको स्टूडियो लाइट्स मिलेंगी तो आईए अब देखते हैं किचन बहुत ही बड़िया फिनिश के साथ कुछ इस तरह का मोडिलर किचन मिलेगा आपको प्रॉपर सनलाइट और क्रॉस वेंडिलेशन के लिए किचन के साथ आपको ओपन एरिया मिलेगा किचन में भी आपको स्टूडियो लाइट्स मिलेंगी जो कि आपकी किचन को बहुत ही बहतरी लुक देती हैं आईए अब आगे चलते हैं तो किचन के साथ में आपका आजाता है फर्स बेड्रूम तो कुछ इस तरह का खुला डूला बेड्रूम आपको मिलने वाला है और ग्रॉस वेंडिलेशन के लिए आपको एक विंडो भी मिलेगी और बेड्रूम के साथ में आपको मिलेगा अटैच्ट वाश रूम इस रूम के साथ आपको वाश रूम का भी खुला डूला मिलेगा तो वाश रूम में आपको एंटी स्लिपरी टाइल्स के साथ प्रेंडिट फिटिंग मिलेगी तो चलिए चलते हैं फर्स्ट फ्लोर की तरफ काफी खुली डूली स्टेश आपको मिलेगी तो स्टेश से निकलते ही आपको सामने कुछ इस तरह का सिटिंग एरिया मिलेगा तो चलिए चलते हैं सेकंड बेड्रूम की तरफ इस डूम में भी आपको प्रॉपर संलाइट के लिए फुल लेंथ विंडो मिलेगी और साथ में आपको मिलने वाला है अटैच्ट वाश रूम और वाश रूम के साथ ही आपको दिया हुआ है एक फुल मिरिर के साथ कबूर तो आपको कुछ इस तरह का वाश रूम ब्रेंडिट फिटिंग के साथ मिलेगा और इस रूम के साथ आपको मिलेगी आटैच्ट वाल कुनीं और बालकोनी से आपको कुछ ऐसा व्यू मिलने वाला है और इसी रूम के साथ आपको अटैट ओपन एरिया भी मिलने वाला है जहां शाम को आप बैठ कर अपना चाई कोफी का आनद ले सकते हैं तो आईए अब चलते हैं थर्ड बेडरूम की तरफ बहुत ही खुला ढूला और प्रॉपर सनलाइट के साथ आपको बेडरूम मिलने वाला है इस रूम में आपको एक विड़ो मिलेगी और साथ में मिलेगी बालकोनी और इस रूम में आपको मिलने वाला है फुल लेंद कपड़ के साथ ड्रैसिंग एरिया और साथ में आजाता है आपका अटेच वाश्रूम और वाश्रूम में आपको क्रॉस वेंडिलेशन के लिए दो विंडोज मिलेंगी और कुछ इस तरह के सीलिंग वर्क के साथ ब्रैंडिड फिटिंग मिलेगी और चलिए अब चलते हैं रूफ की तरफ तो कुछ इस तरह का काफी खुला डूला स्पेसी रूफ एरिया आपको मिलने वाला है झाला है झाल झाल तो दोस्तो ये था आपका रिवर डेल एरो विस्दा का विला तो अगर आप प्रोपरडी में इंट्रस्टिड हैं तो जल्दी से जल्दी नीचे दिएगे नमबर पर कॉंटेक्ट कीजिए झाल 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 झाल